कि विक्रय मूल्य पर 20 परसेंट की हानि होती है। कोई वस्तु अगर वो बेच रहा है विक्रय मूल्य पर तो उसको 20 परसेंट की हानि होती है, ठीक है। ये चीज़ आपको समझनी है, ठीक है। तो मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए अगर कोई व्यक्ति है वो कोई वस्तु अस्सी रुपए की बेच रहा है, ठीक है, यानी अस्सी रुपए की वो बेच रहा है तो उसे बीस परसेंट की हानि हो रही है। यहाँ तक क्लियर हो रहा है बात, ठीक है। अगर अब इसमें एक फार्मूला होता है, क्या बताया था मैंने, कहा था कि हानि प्रतिशत इक्वल टू हानि और बटे में क्रय मूल्य होता था, ठीक है, जितने, लेकिन उस सवाल में क्या बोल रहा है कि विक्रय मूल्य पर जब बेचा है, ठीक है, यदि किसी विक्रय विक्रय मूल्य पर, ठीक है, विक्रय मूल्य पर चेक करना है तो यहाँ पे लिखा जाता है विक्रय मूल्य मल्टीप्लाई सौ, यही तो समझना है। तो हानि प्रतिशत कितनी थी, बीस, हानि कितनी हुई मालूम नहीं, विक्रय मूल्य कितना है मैंने मान लिया था अस्सी मल्टीप्लाई हंड्रेड, ठीक है। अब काटना चालू करें तो जो हानि आई उसकी, तो हानि आई सोलह रुपये, ठीक। जब हानि सोलह रुपये है तो क्रय मूल्य क्या होगा, मतलब जब क्रय मूल्य मतलब खरीदा गया, हानि सोलह रुपये हुई और बेची थी अस्सी में, तो क्रय मूल्य हो गया अस्सी और प्लस सोलह कितना हो गया छियानवे। अब कह रहा है क्रय मूल्य पर चेक करिए हानि प्रतिशत कितनी है, तो हानि कितनी निकली सोलह, क्रय मूल्य कितना है नाइन्टी सिक्स, मल्टीप्लाई कितना का होगा हंड्रेड का, ठीक है, आ, सही तो है, हाँ हंड्रेड का होगा। काट दो, सोलह छः छियानवे, छः से काटा तो पचास बटे तीन प्रतिशत, ये ऑप्शन नंबर था उसका, वही हमारा ऑप्शन आ गया, ठीक है। ये पिछले सवाल था, थोड़ा सा मज़ेदार था, इस वजह से मैंने इसको नोट किया और पूछा भी था, ठीक है, ओके। अब इसमें जो सवाल आ रहा है, अब हम आपसे बात करें सवाल की, कौन सा सवाल अच्छा सा है इसमें। ज्यामिति भी बहुत पूछी गई है, ठीक है। तो अब बात करें दशमलव की बात, ठीक है, दशमलव के काफ़ी सवाल दिए गए हुए हैं, उनको देखते हैं। आपको सवाल में कहा गया है कि रूट उनतीस सौ सोलह बराबर चौवन, यानी कि उनतीस सौ सोलह का जब हम लोग वर्गमूल निकालते हैं तो चौवन आंसर आता है, ठीक है। तो आंसर बताना है कि अंडर रूट उनतीस दशमलव एक छः under root plus under root zero दशमलव दो नौ एक छः अंडर रूट ज़ीरो दशमलव zero zero two nine one six and under root zero point zero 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 two nine one six, ठीक है। इसमें एक पैटर्न लगता है कि आपको साफ साफ कहा गया है कि जब नॉर्मली बिना दशमलव के है तो उसका मान चौवन है, ठीक है। अब आपको एक चीज़ पता होना चाहिए कि रूट में क्या होता है कि जीरो दशमलव जीरो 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 ऐसा लिखा हुआ है फोर, ठीक है, जबकि हमको पता है फोर का रूट टू होता है, फोर का रूट केवल टू होता है, लेकिन इसका टू नहीं होगा, आंसर तो टू में ही आएगा, लेकिन दशमलव देखो कितने हैं, चार, तो चार के आधे, ठीक है, यहाँ पे दशमलव यहाँ लगा होता है, तो ये वाला दशमलव जब यहाँ पे आएगा तो एक अंक इस तरफ हो जाएगा, क्योंकि इस पे चार अंक बाद है तो जो आंसर आएगा उसमें दो अंक का होना चाहिए, मतलब जस्ट आधा हो जाता है। ये बात समझ में आई? यानी अगर दशमलव रूट के अंदर है, ठीक है, और उसको बाहर निकाल रहे हैं तो अगर चार अंकों बाद दशमलव है तो बाहर जो आंसर आएगा उसको दो अंकों में होगा, ठीक। अगर कोई दशमलव ऐसा दिया गया है ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स नाइन, इसकी जो वैल्यू आएगी यहाँ पे लिखते हैं फाइव फोर तो है ही, लेकिन यहाँ पे दो अंक है तो एक अंक बाद दशमलव, ठीक, फिर प्लस लगा हुआ है। इसकी वैल्यू फाइव फोर तो है ही, लेकिन चार अंक बाद दशमलव लिखा तो आंसर में कितने आ जाएगा, एक अंक बाद दशमलव, तो zero point five four plus इसकी जो वैल्यू है देखो उनतीस सोलह है तो फाइव फोर तो होगी होगी, लेकिन इसमें छः अंक बाद दशमलव है तो अंक तीन अंक बाद दशमलव, जब देखो तीन अंक नहीं मिलते तो हम लोग जीरो ऐड कर देते हैं। इसमें देखो चार चार आठ बाद अंक दशमलव है, फाइव फोर तो आंसर आएगा, लेकिन चार अंक बाद दशमलव लग जाएगा। ये पैटर्न आप अगर समझ गए तो सवाल इजी हो गया, क्योंकि अब इनको जोड़ना ही जोड़ना। Five point four, zero point five four and zero point zero five four and zero point zero zero five four, ये आंसर होगा। Four five four nine and five four nine, five four nine point five है कोई आंसर? फाइव नाइन नाइन ये, ओके।